दोस्तों मैं बच्पन से सुनते आ रहा हूँ कि अगर आप बुरा काम करोगे तो आपकी सिकायत होगी और अच्छा काम करोगे तो आपके तारीफ होगी लेकिन ये बात हमेशा लागू नहीं होता और ये बात सयाध हमेशा सही नहीं होता और दोस्तों मैं एभी सुनते आ रहा हूँ कि सरकार या नेता कभी जनता के पक्षमे बात नहीं कर सकते कभी जनता के लिए नहीं सोच सकते इसलिए जनता उनसे चिड़ती है या उनका कहना नहीं मानती लेकिन दोस्तो अभी ए बाद भी मैं पुरी तरह सही नहीं मार रहा हूँ दोस्तो अभी हाल का घटना क्रम देखे तो किसानों दोरा सिंगु बॉर्डर को मिला कर दिल्ली से सटे सारे बॉर्डर को जिस तरह से जाम किया जा रहा है और ये कहते हुए कि सरकार अपनी किसान बिल वापस ले ले एक किसान बिल काला कानून की तरह है और अंग्रेजों की बिल की तरह है ये कहते हुए किसान बिल को वापस लेने की जो मांग कर रही है उसे देखकर मुझे ऐसा लगता है कि हर वक्त अच्छे काम की या अच्छे चीजों की तारीफ नी मिलती अच्छे चीजों के बदले कभी कौल बिरोध भी जहलना पड़ता है दोस्तों बड़े से बड़े एक्सपर्ट, बड़े से बड़े एक्सपर्ट, बड़े से बड़े ज्यानी ये बात कह रहे है कि जो किसी बिल, जो नया किसी बिल है वो किसानों के हर एंगल से भले के लिए है और किसानों का कोई भी अधिकार नहीं छिन रहा है बलकि उन्हें अधिकार दे रहा है लेकिन किसान इस बात से डरे हुए कि सरकार मंडी बेवस्ता खतम कर देगी सरकार अधरतियों को खतम कर देगी और सरकार उनका सबसे महत्पूर्ण चीज MSP को खतम कर देगी लेकिन दोस्तों गवर किया जाए, गवर से सोचा जाए, तो नए किसान बिल में कहीं भी गवात नहीं लिखाये कि MSP को कि खतम कर दिया जाएगा और अभी MSP पर पूरा का पूरा फस्ट लोग इस खरीदी भी जा रही है दोस्तों नया किसान कानून या नया किसी कानून को दम सरल भासा में सबजनी के लिए ऐसे समझते हैं कि मान लिजे आप कोई काम कर रहे हैं और आपके घर में साइकल है आपको साइकल सरकार पहले से दे दिया है सुरू से इस सरकारे द्वारा दिया जा रहा है कि आप इससे अपना काम छलाएंगे लेकिन जब काम बड़ा रहता है तो आपको पैसे देकर गाड़ी बुक कराने पड़ते हैं और ओ गाड़ी में आपको ज्यादा खर 앞에 चाता है लेकिन सरकार अब क्या कह रहा है का रहा है कि आपका जो cycle जो मिल रहा हो तो मिलेगा ही, cycle वाली सुईधा जानी रहेगे, आपको घर घर एक गाड़ी दे दिया जाएगा, और जब आपको cycle का जुरूत है तो cycle से जाएगे, और अगर आपको लगता है कि गाड़ी की जुरूत है तो आप जो भाड़े पर गाड अच्छा देंगे उससे चामरे घर में गाड़ी खड़ी है चुमचाब गाड़ी में तेल डालेंगे और अपना काम करके आजाएंगे सब चीज और बच जाएगा और सरकार कभी भी नहीं करें कि आपकी साइकल भी आपसे ले ली जाएगी लेकिन बिबक्षी दलो द्वारा यह हला उठाया जा रहा है कि सरकार आपकी साइकल ले लेगी आज गाड़ी दी है साइकल ले लेगी जबकि सरकार ने कहीं भी नहीं बोलाए कि साइकल लेगी मतलब कि जो नया किसान बिल है उप पुराने जो सुईधा दी उसको खतम नहीं कर रहा है और सरकार यहीं नहीं क cycle छिन लेगी और गाड़ी आपको दे देगी आप जब भी भी कहीं जाओगा तो आपका खर चलाएगा आपको फिरी वाला सुईधा नहीं मिलेगा जबकि सरकार ने clear कह दिया है कि साइकल नहीं ली जाएगी तो वही हाल भी नया किरसी बिल के लेकर है नय किरसी बिल में सरकार MSP हो गई या मंडी हो गई या अडरतियों का जो महत हो गया सब चीज वाजिब लखा है सरकार अलग से सरकार अलग से एक सुईधा दिया है कि आप चाहो तो बड़ी कंपनियों से उसे दे कॉंटेट कर सकते हो और उसमें कुछ जमयार लोग बिचवान रहेंगे और आप चाहो तो बड़ी कंपनियों से जो डेट में चाहे तो एक्रिमेंट कर लो तो उससे किसानों को फायदा यह होगा कि अपनी जो फसल उगाता है आप और निश्चिन दोकर उगाएगा और उगाने के बाद किसान को यह सोचना नहीं पड़ेगा कि मेरा फसलो का होगा क्या क्योंकि वो बड़ी कंपनियों से कॉंटेट करके रखा है किसानों को इस बात के लिए मजबूर भी नहीं किया गया कि आपको एग्रिमेंट करना ही करना है किसानों को उनके मरजी पर छोड़ दिया गया है कि आप बड़ी कंपनियों से एग्रिमेंट करते हो या नहीं करते हो और अगर बड़ी कंपनियों से एग्रिमेंट नहीं करना तो छोड़ दो मत करो एग्रिमेंट क्या जोरत है आप अपना नॉर्मल जैसे पहले जो MSP था उस पर बेचो और किसानों को एफाइदा होगा कि किसानों को बड़ी कम्पनियों से एग्रिमेंट कर ले सेटिलमेंट कर ले तो किसानों को सरकार का जो MSP में जो बेच रहा है न और नहीं तो सरकार लिख के दे कि MSP खतम नहीं किया जाएगा तो मैं काता हूँ कि सरकार जब MSP को सरकार जब MSP का चर्चाही नए बिल में नहीं की है तो उसे वापस लिख क्यों दे वैसे क्या क्या चीज लिख के सरकार देगा और अगर दूसरी बात देखा जाया तो इस देश में सरकार के वला के ओल उसकी सुनती है और सरकार उनीक के अनसार से चलती है जिनके साथ जनता का साहनु होती हो किसानों दोरा जिस तरह से दिल्ली बॉर्टर को जाम कर दिया गया है कितने सारे लोग आवा जाही को लेका बड़े परसान है दूद, सबजी, फल, सबकी दिक्कत दिल्ली में सुरू हो गई है कैकी ट्रकी इस आंदोलन में दिल्ली में ऐसे जगा फसी हुई है जिनको लगदाक जाना है और लगदाक में बहुत ज़्यादा जरूरी समान है, बहुत दवाईया है और अगर अभी उस समय पर नहीं पहुंचे तो थंडी का मौसम चर रहा है लगदाक की सड़के जाब हो सकती है, दोस्तों अगर देखा जातों किसानों के लिए इज़त इस देश में सुरू सही रही है, एक किसान और एक जवान, लेकिन किसान जिस तरह सिस्तर से बंद करके रखे हैं तो जनता करने वाला या इरिटेट करने वाला समझने लग जाएगी, और ऐसे टाइम में जाने का मतलब क्या होगा, सरकार को किसानों से डरनी लाएगा, किसान के आंदोलन से डरनी लाएगा, और सरकार ये बहुत जल्दी अबाद सावित कर देगी कि वो जो किसान थे, वो गैर कानूनी काम कर रह थे, जनता को परसान कर रह थे और हम जनता को मुक्त कराने के बहुत बोलबाला है। मैं कईके ऐसे लोग को जानता हूं कि जो वेक्ति सीधे सीधे कोई काम कर रहा है तो कोई वेक्ति डाइरेक्ट उसके बाद जायागा नहीं कि मुझे काम करवाना है। वेक्ति बीचोलियों को लेकर जाएगा और बीचोलियों को लेकर जाएगा और बीचोलियों दोनों तरफ से पैसे लेंगे। लेकिन डाइरेक्ट कोई काम ही कराँ चाहता है। और दोस्तों वही हालत किसानों का भी है, सरकार ने बहुत बड़ी कोशिस की है, बहुत हिम्मत लेके कोशिस की है कि किसानों को, किसानों को बिचोलियों के चंगल से मुक्त करे, किसानों को बहुत सारा आपसन दे उसके विकल्प को पढ़ा है, किसान का मन करे तो अपनी फसल और इन अड़तियों का काम बढ़ा आसान कर रहे हैं। और माना जाये तो एक किसान जो कई सालों के बेडियों में जखड़े हुए थे उन बेडियों को जो आजात करने का बहुत अच्छा मौका है। उससे चूखने जैसा काम होने वाला है। किसान नेताओं का जो नेताओं द्वारा या जो संग्धन द्वारा बिरोद किया जा रहा है। उनके तरफ से ही डर दिखाया जा रहा है कि सरकार आज नी तो कल MSP खतम कर देगी। लेकिन मैं कहता हूँ कि जब सरकार भी खत्म नहीं की है, कि सरकार जिस टाइब MSP खत्म कर देगी तो सब को अच्छा भी लाएगा। कि वह बस अपने मन में एक कालपनिक डर एक बेमतलब का डर को लेकर पुरे सड़क को रोकना एक सबसे ज़्यादा नुकसान दायक किसानों के लिए है। इसमें कोई दोरा नहीं कि इससे परसान देश के और लोग भी हो रहे हैं, इससे परसान दिल्ली वासी हो रहे हैं, लेकिन इनकी परसानी च्छनिक है आज नहीं तो खल, किसान तो हटेंगे, सड़क तो खुलेगे, क्योंकि भारतिये सनिधान ने इजाजत ही नहीं देता, भारतिये सनिधान ने इजाजत नहीं देता कि आप दूसरे की आजादी या दूसरे की आवाजाही को रोकेंगे, भारतिये सनिधान ने कहता है कि आपको दिक्कत है तो एक जगा पर आकर बिरोद कीजिए, और किसान जीस तरह से डटे हैं, आज नहीं तो कल, बहुत जल्द को अच्छे से पढ़ना चाहिए, और इस बिल में जो जो चीज खतम करने की बात वाकई में की जा रही है, तो उसके खिलाफी आवाज उठाना चाहिए, और अगर जिसकी खतम करने की बात नहीं किया जा रहा है, उसको लेकर भामक तोर पर बिरोद से बचना चाहिए, और उनके लिए ही बहुत ज्यादा फायदा मंद होगा, तो दोस्तों किसान आंदरों को लेकर मेरे इस वीचार से आप कितने ज्यादा सहमत है, कॉमेंट करके जुरू बताईएगा,